Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं प्रतिभा कानपुर किचन एंड ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे हरे मटर का निमोना। मटर को हम कई सारी सब्जियों के साथ मिक्स करके बनाते हैं और उसका टेस्ट डिफरेंट होता है। और ये जो सब्ज़ी हम बनाएँगे हरे मटर का निमोना, तो इसका टेस्ट एकदम अलग होता है, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। बट इससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। हरे मटर का निमोना बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम हरे हरा मटर लिया हुआ है और ये फ्रेश मटर है एकदम से। और जब भी आप निमोना बनाने के लिए मटर लें तो जो देसी वाली मटर आती है जिसका टेस्ट हल्का सा मीठा मीठा होता है और एकदम ताज़ी मटर का ही इस्तेमाल करें तो उसका निमोना ज़्यादा अच्छा बनता है। दो टमाटर लिए हुए हैं, थोड़ा सा हमने हरा धनिया लिया हुआ है, दो हरी मिर्च और दो लाल मिर्च ली हुई है। और यहाँ पर हमने ये थोड़े से लगभग एक चम्मच के जितने ये हरे धनिया के बीज लिए हुए हैं। तो अगर आपको ये बीज मिलते हैं तो आप इस सब्ज़ी में ज़रूर डालिएगा। थोड़ा सा हमने लहसुन लिया हुआ है, एक इंच का टुकड़ा लगभग हमने अदरक लिया हुआ है। तो अब हम इसे पीस लेंगे। तो सबसे पहले हम इसका जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को पीसेंगे। तो देखिए, साथ में हम इसमें धनिया के बीज भी डाल देंगे और इस धनिया के बीज से इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है, बहुत अच्छा टेस्टी बनता है निमोना। ये देखिए, हमने इसे ग्राइंड कर लिया हुआ है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड किया हुआ है। अगर ऐसे ही ग्राइंड हो जाए तो आप इसे ऐसे ही ग्राइंड कर सकते हैं। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और उसी ग्राइंडर में अब हम मटर के दानों को पीस लेंगे। तो ये देखिए, हमने जो ये फ्रेश मटर ली हुई है उसमें भी हम थोड़ा सा पानी डाल के पीसेंगे जिससे कि एक स्मूथ पेस्ट तैयार हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ पर हमने हरे मटर को भी पीस के तैयार कर लिया हुआ है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब गैस में हमने एक नॉन स्टिक पैन गरम होने के लिए रखा हुआ है। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन है तो आप नॉन स्टिक पैन का ही यूज करें, क्योंकि ये नीचे बहुत चिपकता है। थोड़ा सा तेल डाला हुआ है, तेल गरम हो गया, थोड़ी सी हींग डाल देंगे और हींग डाल के हम इसमें ये जो मटर हमने पीस के तैयार की हुई है उसे डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से भूनना है। आप जितना अच्छे से इसे भूनेंगे उतना ही टेस्टी निमोना बनेगा। तो ये स्टेप बहुत ही अच्छे से करें। ये देखिए, हम इसे अच्छे से भूनेंगे। स्टार्टिंग में ये चिपकता है, ये नॉनस्टिक पैन है फिर भी चिपक रहा है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि ये चिपकना बंद हो जाएगा। तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए, इसी तरीके से हमने इसे लगातार चलाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट तक भून लिया हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये पैन छोड़ने लगा है, हमारा ये मटर अच्छे से भुन गया है।
अब हमने दूसरी कढ़ाई ली हुई है, उसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा, हम इसमें जीरा डाल देंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे। हींग हमने पहले भी डाली थी, थोड़ी सी हींग फिर डालेंगे और टेस्टी लगता है। और अब हमने जो ये हरी धनिया और मिर्ची लहसुन अदरक पीस के रखा था, उसे भी डाल देंगे और जो दो खड़ी लाल मिर्च ली थी, वो भी डाल देंगे। मिर्च मैंने यहाँ पर हरी और लाल मिर्च दोनों का इस्तेमाल किया हुआ है। आप अपने हिसाब से मिर्च डालें जितना तीखा पसंद हो। इसे हम अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए, एक दो मिनट में ये अच्छे से भुन जाता है मसाला। हमने भून लिया हुआ था, अब हम इसमें आलू डाल देंगे कटे हुए और साथ ही हम इसमें थोड़े से ये फ्रेश मटर और डालेंगे। इसके साथ साथ हम इसमें टमाटर डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से भूनेंगे। इसमें हमें कोई पानी नहीं डालना है। ये देखिए हमने इसे अच्छे से भून लिया हुआ है। जब ये आलू, टमाटर, मटर सब कुछ अच्छे से भून जाए तो अब हमने जो हरे मटर का पेस्ट तैयार करके रखा हुआ है भून के, उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर आलू डाली हुई है। आप बिना आलू के भी इसे बना सकते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थोड़ी सी धनिया, हल्दी, सारे मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर हमने इसमें नहीं डाली हुई है, क्योंकि ऑलरेडी हमने लाल मिर्च और हरी मिर्च यूज़ किया हुआ है। पानी डाल देंगे और बहुत ही कम मसाले इसमें पड़ते हैं, क्योंकि ये थोड़ी सी सब्ज़ी जो होती है वो सिंपल ही अच्छी लगती है। पानी डाल देंगे तो थिकनेस आप अपने हिसाब से रखें। तो ये देखिए, जब ये पकेगी तो और भी थिक हो जाएगी, इसलिए मैंने इसमें एक गिलास पानी पहले डाला था, आधा गिलास फिर डाला हुआ है। अब हम लास्ट में इसमें नमक डालेंगे तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए। अब हम इसमें अच्छा सा बॉयल आने देंगे, जिसके लिए अब हम इसे कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पाँच से सात मिनट तक पकाया हुआ है और जो आलू मटर सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं और इसकी थिकनेस भी बिल्कुल परफेक्ट है। ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ये हमारा यूपी स्टाइल बहुत ही स्वादिष्ट हरे मटर का निमोना बन के तैयार है। तो अगर आप मटर की सब्ज़ी खा के बोर हो जाते हैं तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।